नमस्ते प्रणाम गुड़ मॉर्णिंग जैशिर्राम अध्या के नगरी में हैं हम और बड़ा ब्यारा महौल है यहां का मज़ा आ रहा है तोड़ी से तबीयत खराब थी मेरी तेन दिन से ज़्यादा फीवर और लोजमों से प्रफसान था मैं और दो दिन से काम भी रहुत कम कर पाया और यह गाना मेरा बहुत प्यारा वीव मेजिक से रिलेज हुआ है कि सखी सनी चरके तो इस गानी को प्यार और असरवाद अपना जिस तरह दे रहे हैं दोनों जगट ट्रेंडिंग में हैं तो ऐसे ही प्यार और असरवाद देते रहे हैं और आपका भाई आपके लिए बेहतर कुछ करता रहेगा बागे चीजे ठीक है अब बोलने की जरुवत नहीं है आज एक वीडियो देखा मैं वाइरल वीडियो कुछ था जो कि एक ब्रामन कुल के इनसान को कान पकड़ के उठ बैठक करा रहा है कोई वो चीजे ठीक नहीं लगे क्योंकि ब्रामन कुल मुझे ऐसा लगता है कि पुजनिये हैं और हम ही नहीं मुझे लगता है हिंदुस्तान का हर व्यक्ति जो ब्रामन कुल को मानता है और सदियों से हमारे बाप दादा और सबके बाप दादा पूझते हुआ हैं और उसको कान पकड़के उठ बैठक कराना ये मुझे नहीं लगता कि अब ब्राह्मनों का यही सम्मान रग है हमारे हिंदुस्तान में तो कुछ बात नहीं उसके लिए हम कुछ नहीं बोल सकते हैं बढ़ ठीक है जो मेरे बारे में बोलेगा उसको ऐसे किया जाएगा गुज अच्छी बात है हम आटीश थें कलाकार है में कलाकारी करना चाहिए अगर दबंगई पर आदमी आज है तो ठीक है उसके लिए कुछ कहा नहीं जा सकता कि अब क्या सब्द बोलू मैं कि कलाकार को कलाकारी करनी चाहिए मुझे ऐसा लगता है और ठीक है मुझे मैं बोलूंगा तो साहिद बिबाद हो जाता है मैं सचाई ही बोलता हूं और लोगों को लगता है कि मैं बिबाद करता हूं कि लेकि मुझे बहुत बुरा लगा क्योंकि मैं ब्रामन कुल का बहुत सम्मान करता हूं और मुझे लगता है कि मेरी पूरी खंदान सम्मान करती है हमारा और पूरी भजबुर के तरफ हमेशा चाहे वो और भगवान से बड़ी जुड़े हुए हरो ब्रामुन रहता है जो भगवान के बनाय विरास्तों को हमें बताता है और उस आदमी को कान पकड़ के उठ बैठक कराना ये सही नहीं लगा बाके जीजे ठीक है आप दबंगे करें चाकू लेकर किसी के सर पे रखकर और जबरजस्ती बुलवाना की बोल सलमान खान को होने ये दुनिया बनाती है किसी को सलमान खान या रितीक रोशन या किसारी लालिया दुनिया कोई भी ये संसार बनाता है हमें किसी को जबरजस्ती एक आदमी के बुलवा लेने से कोई सलमान खान नहीं हो ज कहीं हर वक्त पुजनिये हैं, एक छोटे ब्रामन के कुल के बच्चा अगर भी होता है ना तो हमारे पापा पैर छोते हैं, हम छोते हैं, हर आदमी छोता है, क्योंकि वो उसी के लिए बनाये गए हैं, लेकि एक कौम के तरफ से, और एक विशेस आदमी के तरफ से, विशेस सल अमान खांजी के तरफ से, ये चीज़े हो रही है कि उनके लोग किसी ब्रामन को कान पकड़के उट बैठक कराना ठीक है, इसका ही इनसाफ मुझे लगता है कि हमें क्या, ये जन्ता दे देगी और ये इशेस जरूर देगा, अगर आप से कोई विशेस प्रॉब्लम है, और क्योंकि बोल के करने का कोई मतलब भी नहीं बनता है, ये सब चीज़े दबंगई वाली तो है नहीं, कानून है, नियाले है उसके लिए, और मैं अब नियाले से ही काम करता हूँ, कानून के द्वारा ही चीज़े करता हूँ, क्योंकि आखिर कानून किसले बनाया गया है, हम इस देश के बास ही है कि गानून का पर्तिकिरिया तो ही है। तो अब कोई बोले मेरे बारे में 400 कि मैं pray दबंग हूं नहीं मैं एक आटिस्त हूं कलकार हूं मुझे कलकार ही आता है । बंगई लिए आता हैR अच्छे सिनेमा करने के लिए बेजा है, अच्छे एक्टिंग करने के लिए बेजा है, अच्छे बिचार धारा के साथ जीवन को चलाने के लिए बेजा है, तो हमें उसी पे ज्यादा फोकस करना चाहिए, और हमारे साथ रहने वाले लोग भी, मैं सब को अपने भी लोगों स अब तो सुरुवात है देखते हैं आगे क्या होता है युश्वर सब के लिए है बट वो चीजे मुझे बुरी लगी सवरी माफ करिएगा आप लोगों के सोभा नहीं देता है कि ब्राम्हन कुल के बीटा को आप नंगा करके और कान पकड़वा के उठ बैठक कराते हैं और द होटल का नंबर दे दू नहीं बट यह सब नहीं करना यार बात एक बार बात निकलती है बात होती है उदर से निकलती है दर से बात बात में खतम हो जाती है इसको इस पॉइंट पे लेकर जाना कि आप किसी का गेम एक लड़की को भेज कर उसके साथ एक ब्राम्हन कुल को जो आदमी बताईए, बने ताडी तक नहीं पीता, नसा तक नहीं करता, गुटका नहीं खाता, उस आदमी को बियर पिलाना, उसको बेज़त करना, उसको नंगा करके, कान पकड़के, ब्रामन हमेशा पुजनिये होता है, जैसा भी हो, बट उपुजनिये होता है, और ब्रामन अन्हों राम भी ब्रामन के ही ज्यान से उपर आए थे, उन्हों ने जो भी उनके गुरु एक ब्रामनी थे, तो हमें बनाने वाले इस्वर का भी गुरु एक ब्रामनी हुए, तो हमें बट कोई नहीं मत्के गती रति भूत बढ़ाई जो जन जतन जहां ले पाई जो ये इतना जानता है जो ये इतना समस्ता है उतना वो करता है बट वो चीज़े ठीक नहीं थी बट साइद आप लोगों के लिए बहुत आमकार अच्छी बात है ताकतवर होना अच्छी बात है लेकि ताकतवर किसी अगर आपके अंदर ताकत है न तो बरदास करने की चंता रखिये ताकतवर वो नहीं होता है जो किसी को चाकू मार दे किसी को धमका दे किसी को डरा दे और उभी लोगों के दम पे अपनी ताकत अपनी गाईकी पे अपनी एक्टिंग पे अपने काम पे फोकस करके दिखा ये दुनिया को ताकतवर किसी को मार कर थोड़ी कौन ताकतवर किसी को मार कर बना है बाद में उसका हसर क्या हुआ है सब को पता है बट ठीक है जिंदगी ह बट मुझे बुरा अब लगा, क्योंकि मैंने वो वीडियो देखा, नंगा करके एक ब्राम्हन कुल के बेटे को कान पकड़के उठ बैठक कराना, वो बहुत गंदा था, अभी तक तो ठीक था, कि हाँ बोल की सलमान खाने है, यह है, क्योंकि मैंने देखा वीडियो, क्योंकि मैं एक ब्रामन का सिश्य हूँ, मेरे गुरु जी, कमला कांत मिश्रा जी ब्रामन है, और मैं उन्हीं के असिरबाद से बड़ा हुआ, यहां तक पहुचा, और हर ब्रामन का सम्मान करता हूँ, मेरे साथ रहने वाले, जितने भी ब्रामन हैं, इन केस की आपको पता नहीं हो मेरे सम्मान की बात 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 वहां यहीं, और ठीक हैं, कोई नहीं, आपको आपकी ताकत मुबारक हो, इस्वर करें कि ऐसा उपलब्दी हमेशा आपके पास के लोगों के अंदर रहे, आपके पास रहे मैं वेस्ट अव लाग वेस्ट अव लाग आप ऐसे ही ताकतवर बनते जाईए ऐसे लोगों को लेकर जिसका कोई अस्तित्व नहीं है वो आपके नाम से बड़ा हुआ अपके नाम से तो ऐसे लोगों को रखी जो लोगों का सम्मान करे और खास करके ब्रामौन कुल का ब्रामौन कुल ऐसी जाती है जिब भी आहो कर अवेल लो लो सरादो कर अवेला तो यह बात के ध्यान रखेगे चाहिए कि घर में अगर मेरा रूँ आवे ले न तो एक ब्राम्हन के मंतर से ही आती है और घर में कोई मरता है और उसको अगर मुक्त मिलता है मुक्ती मिलती है न तो वो ब्राम्हन के ही वो जैसे मिलती है और हम उसी ब्रावन को नंगा करके और कान पकड़के उट बैठक करा रहा है ये बहुत गलत बात है भाई बहुत गलत है बट ठीक है भगवान के लाठी में आवाज तो नहीं होती लेकि लगती बड़ी तेज है यार वो लगती बड़ी तेज है आपके अंकार आपको मुबारक हो इस्वर करें कि आप ऐसे ही अंकारी बनते जाएए चाकू के दम पे सल्मान खान बुलवाते है बन के दिखाए ना सल्मान खान बनने में टाइम तो लगता है दुनिया में ऐसे कोई थोड़ी बनता है उसकी तरह एक्टिंग करनी पड़ती है उसकी तरह बिचारधारा रखना पड़ता है उसकी तरह गरीबों का मदद करना पड़ता है उस आदमी की तरह अपने फैमिली को लेकर चलने का देखी सिलसिला देखी है उस सलमान खान बनने के लिए हमें मुझे लगता है कि बहुत मेनद करनी पड़ती है किसी एक आदमी से सलमान खान चाकू के दम पर बलवा देने से कोई सलमान खान नहीं होता भाई उसके लिए बहुत सारी चीज होती है बहुत परकिरिया होती है बहुत इस्टागल होता है तब कोई सल्मान खान बनता है बट जिंदगी में मैं यही कहूंगा कि जो ब्रामनों का संब्मान नहीं किया वो खुद का संब्मान कभी नहीं कर सकता है क्योंकि उब बनाए गए हैं सम्मान के लिए ठीक है उन्होंने आपके लिए गलत बोला आपके लिए आपके पास कानून था आपके पास नयाले हैं आप करवाई करिए कोई भी आपके बारे में गलत बोलता है तो आप करवाई करिए उसको लिए आप धंकाईए का दस आदमी भी बोलता बट वो वीडियो देखा तो मुझे थोड़ा सा बुरा लगा कि नहीं एक ब्रामन कुल के बेटे को आप ऐसे नंगा करके और कान पकड़के उट बैठा कराना ये सही नहीं था चलिए हर उस पशुराम के बंसर्ज को प्रणाम और सब को प्रणाम जितने भी लोग देख रहे हैं जो मुझे प्यार करते हैं और मैं ब्रामन का हमेशा सम्मान करता हूं ये सब लोग जानते हैं और मैं ही नहीं मेरा पुरा खंदान करता है और protesting कि हिंडूस्तान करती है कि व बट कोई नहीं आपकी अंकार आपको मुबारक हो पर प्रभू एसे ही आगे करिए मेरी सुभकामना आलवेज आप लोगों के साथ है आप ऐसे बढ़ते रही है इश्वर आपको ऐसे ही आपके दिमाग में बुद्धी में ऐसे ही परिवर्तन करता रहा है मैं बोला नहीं कि रमायन की चोपाई कि मती के गती रति भूत बढ़ाई अजो जन जतन जहां ले सब्सक्राइब करने लिए अब यह कोई ब्रामुन होगा तर्फेर को समझ पाएगा जो रमायन से करीब होगा जो गरंथ को जानता हो वही बता सकता है अदριवाई से अप लोगों के बसकी बात हैई क्योंकि आप लोगों से तो बेद पुरान से बहुत उल्लाद क्योंकि ब देने हैं भाई नमस्कार प्रणाम आप लोगों के हांकार आप सबको गुबार रखो लभी ओल भाई अगर कुछ गलत बोला होगा तो उसके लिए छमा प्रारती हूं बट ठीक है ओके और एक और आज खुश खबरी की बात है कि हमारे बड़े भाई और सप्पा के आणिये अकले स्यादू जी का आज जनम दिन है तो मेरे तरब से अपने बड़े भाई को जनम दिन की धेरो सारी बधाईयां धेर सारी सुबकामना उस पूरी फैमिली को सुबकामना की इसवर ऐसे ही भाईया को रुजवान बनाए रहें और आप सब के बीच में हमेशा झाल झाल झाल